मेरी नेबर ने कुछ दिनों पहले ये एक पुराना मटका मुझे दिया था जो कि समर्स में पानी पीने के काम आता है और इसमें ये एक टैप लगा हुआ था। सबसे पहले मैंने क्या किया, इस टैप को यहाँ से हटा दिया और एम सील की हेल्प से इसको बिल्कुल सील कर दिया। इसके बाद देखिए, किसी ने अपनी चाहे पुरानी चीज़ ही क्यों ना हो, अगर मुझे दी है तो इसका मतलब उन्हें कुछ मेरे ऊपर ट्रस्ट है कि ये कुछ ना कुछ बढ़िया इसका बना लेगी। अपने घर का वेस्ट होता है वो हम एक बार को फेंक सकते हैं या एज it is उसको यूं ही छोड़ सकते हैं। लेकिन जैसे कि मैंने बताया कि अगर किसी ने हमें कोई चीज़ दी है तो उसे भी उम्मीद होगी कि हम कुछ ना कुछ बढ़िया इसके साथ कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने सोचा कि इस पर पेंटिंग करके एक फ्लावर वास इसका बना लेते हैं। फिर मैंने ना कभी भी mosaic art ट्राई नहीं किया था, जो मिरर वर्क होता है वो कभी भी नहीं किया था। तो मुझे लगा क्यों ना अब ये वेस्ट है, क्यों ना एक बार इस पर ही अपना हाथ साफ़ कर लिया जाए और ट्राई किया जाए कि इस पर मैं मिरर पेस्ट करके जो भी mosaic art का प्रोसीजर होता है उस तरीके से मैं इससे कुछ बढ़िया बेहतर बना सकती हूँ या नहीं। तो सबसे पहले आप देखेंगे मैंने क्या किया, इस पर अलग-अलग लेवल्स पर मैंने लाइन स्ट्रोक की और उसके बाद फिर उन लाइंस की सिमिट्री के साथ ही मैंने इस तरीके से जो मिरर्स मेरे पास ऑलरेडी थे उनको कुछ डिज़ाइन देते हुए मैंने पेस्ट करना स्टार्ट किया। और ये जो मिरर हैं ये मैंने लोकल शॉप से लिए थे थोड़े से और कुछ मैंने अमेज़न से लिए थे। और जो लोकल शॉप से लिए थे वो जो उनकी क्वालिटी थी वो कुछ ख़ास नहीं थी। एक चीज़ का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होता है हमें जब भी हम इस तरीके का मिरर वर्क करते हैं या mosaic art करते हैं, उसमें हमें ये ध्यान में रखना चाहिए कि जो मिरर्स हम यूज़ कर रहे हैं पूरे डिज़ाइन में उनकी जो चौड़ाई है या उनकी जो मोटाई है वो बिल्कुल सेम होनी चाहिए, ट्राई ये करना चाहिए। लेकिन चूँकि मेरे पास तो दो अलग-अलग जगहों से लिए गए मिरर्स थे तो वो थोड़ा सा डिफरेंस उनमें आ रहा था जो कि मुझे प्रॉब्लम फेस करनी थी आने वाले टाइम में। तो फ़िलहाल फेवी बॉन्ड की हेल्प से मैंने आधे जो पॉट था उस पर अपने जो मिरर्स हैं वो पेस्ट कर दिए थे। बहुत दिक्कत आ रही थी फेवी बॉन्ड से पेस्ट करने में। फाइनली फिर मैंने कोशिश की और फिर मैंने फेविकॉल से ही इसे पेस्ट करना स्टार्ट कर दिया। फेवी बॉन्ड में क्या था, बार-बार जो मेरा हाथ है ना, जो फिंगर्स हैं वो भी आपस में चिपक रही थी। फिर मैंने फेविकॉल से ही पेस्ट किया। और इसके अलावा हम कोई पिन या फिर कोई प्लकर होता है इस तरीके की चीज़ भी ले सकते हैं। थोड़ा सा उससे पेस्टिंग में जो मिरर पेस्टिंग होती है उसमें थोड़ा सा सपोर्ट मिल जाता है। अब देखिए जो प्रोफेशनली ये काम करते हैं mosaic art का या फिर शौकिया भी करते हैं लेकिन बड़े लेवल पर करते हैं या रेगुलरली करते हैं तो उनके पास इस तरीके की सब चीज़ें अवेलेबल होती हैं। लेकिन मैंने बताया कि मैं तो भाई फ़र्स्ट टाइम ट्राई कर रही थी तो मेरे पास ऐसा कुछ भी नहीं था। तो जैसे मुझसे लगते रहे इसी तरीके से मैं जो मिरर्स हैं उनको पेस्टिंग करती रही। जिस तरीके से मेरे माइंड में आइडियाज़ आते रहे, जो डिज़ाइंस आते रहे, वैसे ही मैं इन्हें पेस्ट करती चली गई। तो फाइनली नीचे आते आते जो मेरे पास मिरर्स बचते चले गए बस उन्हीं को ही मैं यूज़ कर पाई। और आप देखेंगे जो चौकोर वाले थे ना वो मेरे पास ख़त्म हो गए थे, ऊपर तक ही जो लगा पाई लगा पाई। तो जो मैंने बताया ना आपको ऊपर का जो हिस्सा था पोट का वो मैंने फेवी बॉन्ड से वहाँ पर काम किया और जो नीचे का हिस्सा था फिर वहाँ पर फेविकोल से किया। और सच बतानी हूँ आपको ऑनेस्टली कि जो फेविकोल से जब किया ना तो बहुत ही ईजी हो गया था। और ये आपको काला काला निशान दिख रहा है, ये वही जगह है जहाँ पर टैप लगी हुई थी जिसे मैंने एम सील से सील कर दिया था। तो फ़िलहाल बस जिस तरीके का डिज़ाइन आपको दिख रहा है कुछ इस तरीके से मैंने अभी उल्टा रखा हुआ है पॉट को, कुछ इस तरीके से जो मिरर पेस्टिंग का काम था वो अपना फाइनली कंप्लीट किया। और अब इसे मुझे फिल करना था, इसका जो सरफेस था उसको वॉल पुट्टी या फिर सीमेंट से। मेरे लिए जो मिरर पेस्टिंग का काम था ना, आपको सच बताती हूँ वो बहुत ज़्यादा टायरिंग था। टायरिंग इसलिए था कि उसमें चाहिए थी बहुत ज़्यादा पेशेंस और ये काम मैंने पहले कभी किया नहीं था तो एक्सपीरियंस भी नहीं था। और मैं बिल्कुल अनजान थी कि अभी फाइनल स्टेज तक आते आते एक बहुत बड़ा ब्लंडर मेरे इस DIY में होने वाला था। तो फ़िलहाल मैंने ली वाइट सीमेंट, इसमें डाला थोड़ा सा फेविकॉल और जो कलर मुझे चाहिए था उसके हिसाब से मैंने लिए एक्रेलिक पेंट्स, मैंने लिया येलो और थोड़ा सा ऑरेंज और एक बढ़िया सा पीच सा कलर इसका बनकर तैयार हुआ। पानी के साथ इसका एक अच्छा सा घोल मैंने तैयार कर लिया और जो इसका घोल था यानी बैटर वो काफ़ी गाढ़ा था। गाढ़ा ही मुझे रखना था क्योंकि मुझे इसकी एक अच्छी खासी लेयर अपना जो वास मैंने तैयार किया था उसके ऊपर एक तरीके से लपेटनी थी। तो जैसे ही मेरा ये सीमेंट का गाढ़ा सा घोल तैयार हो गया, इसके बाद मैंने हाथों से ही क्या किया, जो मेरा वास था इसके ऊपर ना एक इसकी अच्छी खासी सी लेयर चढ़ानी शुरू कर दी, जैसा कि आप लोगों को वीडियो में दिख रहा होगा। और इसमें क्या होता है, जो हमारे मिरर्स होते हैं ना वो भी कवर हो जाते हैं। आ, लेकिन मैंने आप लोगों को बताया था कि जो मेरे मिरर्स थे वो क्योंकि एक जगह से या एक साथ नहीं ख़रीदे थे तो उनकी जो मोटाई थी ना वो अलग अलग थी, किसी की कम किसी की ज़्यादा। तो उससे जो ये मेरा बैटर था ना ये एक तरीके से इवनली स्प्रेड नहीं हो पाया। बट ठीक है, क्योंकि हैंडमेड चीज़ें होती है उसमें थोड़े से फ्लॉज होते ही हैं, तभी यही तो हैंडमेड चीज़ों की खासियत होती है, वो दूर से दिखनी चाहिए हाँ भाई हैंडमेड है। तो फ़िलहाल मैंने क्या किया, पूरा जो पोट था उसको चारों तरफ से इंक्लूडिंग मिरर्स बिल्कुल अच्छे से कवर कर दिया इस पेस्ट के साथ। एक और मैंने गड़बड़ की, आप देखेंगे फ़िलहाल जो पोट का जहाँ पर आपको मेरे उंगलियों के निशान दिखाई दे रहे होंगे, गैप दिखाई दे रहा है, मैंने ना वहाँ पर बहुत ज़्यादा गैप छोड़ दिया था और कोई भी मिरर पेस्ट वहाँ पर नहीं किए थे। तो जब भी mosaic art करें ना तो बहुत ज़्यादा गैप भी ना रखें, उससे जो हमारा ये पेस्ट है ना ये इवनली ढंग से स्प्रेड नहीं हो पाता है। तो कोशिश करें चाहे एक लाइन ही क्यों ना बना दें वहाँ पर मिरर्स की, पर तो वो बना दें या एक एक डिज़ाइन या एक एक फूल किसी भी तरीके से हर जगह कोशिश करें कि ज़्यादा से ज़्यादा मिरर से हम उस सरफेस को कवर कर पाएँ। बीच में गैप्स रहेगा तो क्या होगा, जब हम अपने हाथ को इस तरीके से उस पेस्ट को लेके फेरेंगे तो वो एक सिमिट्री में या कह सकते हैं एकदम स्मूथली वो अच्छे से स्प्रेड हो जाता है।
तो फ़िलहाल इसी तरीके से जैसा कि आपको वीडियो में दिख रहा है, मैंने पूरा जो पॉट था उसको कवर कर लिया। इसके बाद जैसे ही ये सूखा तो जो स्क्रबर होता है बर्तन मांजने में जो यूज़ होता है ना, वो मैंने लिया, उसको गीला किया और इस पोट को इस तरीके से रब करना स्टार्ट किया। गीला करने से था थोड़ा सा जो काम है वो इजी हो रहा था और बिल्कुल हल्के हाथों से ही हमें रब करना था। जैसे जैसे मैं इस स्क्रबर की हेल्प से इसे रब करती चली गई, जो मेरे मिरर्स थे ना वो तो दिखने लग गए, लेकिन साथ ही साथ में दिखने लगा कई जगह पर जो बेस था पोट का, मटके का जो बेस था वो भी दिखने लगा। उससे क्या हुआ, बहुत सारी जगह ब्लैक कलर के पैचेस दिखाई देने लगे और ये स्पेशली हुआ था बिल्कुल जो बॉटम पार्ट था वहाँ पर और थोड़ा सा टॉप पार्ट में। अब मैंने क्या किया, फिर से पेंट करने की कोशिश की कि जो जो हिस्सा मेरा ब्लैक दिखाई दे रहा है वहाँ पर पेंट कर दूँ, लेकिन उससे काम नहीं चला, जो ऑरेंज कलर का आपको पेंट दिख रहा है। और फाइनली फिर मैंने सोचा मैं छोड़ो इस प्रोजेक्ट को ख़त्म करती हूँ, लेकिन मैंने सोचा नहीं, जो कई बार ना इस तरीके के जो अपनी गलतियाँ होती हैं ना वो भी अपने ऑडियंस के साथ शेयर करनी चाहिए। तो फिर मैंने क्या किया, पूरे पोट पर ही येलो एक्रिलिक पेंट कर दिया और उसके बाद एक थिनर में कपड़ा डिप किया और उस कपड़े से इस पूरे जो मिरर्स थे ना इनको साफ़ कर लिया, क्लीन कर लिया, बहुत आसानी से हो गए। तो फ़िलहाल जो फाइनल लुक पॉट का निकल के आया वो ये आया। और ऑनेस्टली बताऊं आपको, जब वो जो ब्लैक पैचेस दिखाई दे रहे थे ना, मैंने सोचा था बस अब इसको यहीं पे ख़त्म करते हैं, ये मैं आप लोगों को नहीं दिखाऊंगी, कुछ भी बोल दूंगी, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं है, क्योंकि ये जब से मैंने पॉट पे डिज़ाइन करना शुरू किया था, शुरू से ही आप लोगों को अपने साथ जोड़कर रखा था। तो फ़िलहाल ये है इसका फाइनल लुक। कमेंट करके ज़रूर बताना आपको ये फ्लावर वास कैसा लगा।